अभी जो आप ये वीडियो देख रहे हैं ये आज, ठीक है, आज है शनिवार और आज ये सात बजे के टाइम में ये वीडियो डली है। आज रात को आठ बजे एक दूसरी वीडियो इसी चैनल पे डलेगी। और मैं बार-बार कहता हूं कि जिनको भी अपनी डायबिटीज़ को रिवर्स करना है या कंट्रोल करना है तो मैं एक सीरीज़ शुरू करूंगा, चाहे उसको कोचिंग बोल दो चाहे सीरीज़ बोल दो। तो आज जो रात को आठ बजे वीडियो डलेगी वो सिर्फ उन लोगों के लिए है जो सीरियस होके अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल करना चाहते हैं, मेडिसिन से छुटकारा पाना चाहते हैं और भविष्य में इसे रिवाइज करना चाहते हैं। तो अगर आप बिल्कुल सीरियस हैं, पॉजिटिव हैं और मेरे साथ मिलके ना और डायबिटीज़ को रिवर्स करना चाहते हैं तो आज रात को आठ बजे जो वीडियो आएगी उसको बिल्कुल ज़रूर देखिएगा, ध्यान से देखिए। तो हेलो दोस्तों, दोस्तों जिस वीडियो का आपको था इंतज़ार वो वीडियो आज आ चुकी है। जी हाँ, ये जो मैंने रिपोर्ट्स करवाई थी इसको आज मैं रिवील कर रहा हूँ, यानी मेरा जो रिजल्ट्स आया था वो मैं आपको बताने वाला हूँ। अब ये रिपोर्ट किसकी है दोस्तों, आपको पता होगा सत्रह जनवरी को मैंने मेरा फास्टिंग इंसुलिन की रिपोर्ट करवाई थी। लैब में जाके मैंने सैंपल देके और मेरा फास्टिंग इंसुलिन का टेस्ट करवाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ये वाली वीडियो है, इस वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिएगा। ऊपर आई बटन में वीडियो का लिंक भी मैंने डाल दिया है और साथ ही जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके एंड स्क्रीन में भी वो वीडियो डाल दूंगा, वो वीडियो आप ज़रूर देख लीजिएगा। उसमें मैंने पूरा लैब दिखाया था, मशीनें दिखाई थी, कैसे सैंपल कलेक्शन होता है वो दिखाया था, डॉक्टर साहब से बात की थी, तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लीजिएगा। अब बात करते हैं रिपोर्ट्स के बारे में। काफ़ी लोग मैसेज करके पूछ रहे थे सर रिपोर्ट्स कब बताओगे, आपका फास्टिंग इंसुलिन का रिजल्ट्स क्या रहा, आप कब बताओगे। तो मैं, मैंने उनको बोला कि भाई बहुत जल्दी मैं रिपोर्ट शेयर करने वाला हूँ। इस बीच में कुछ और वीडियो थी जो लाइन में थी और जो चैनल पे आ रही है या आने वाली है, तो उसके बाद ये वीडियो आज आपके सामने। तो दोस्तों रिपोर्ट रिवील करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, क्योंकि उस दिन मेरी H B A one C की जांच भी हुई थी, तो सबसे पहले बात करते हैं H B A one C की रिपोर्ट की। तो साथ में ये जो साइड में रिपोर्टें चलती रहेंगी आप यहाँ भी देख लीजिए। ये मेरी H B A one C की रिपोर्ट्स है और मेरी H B A one C आई है सिक्स पॉइंट थ्री जीरो। तो H B A one C मेरी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, सिक्स पॉइंट थ्री जीरो है और सामने दिखा रखा है चार से सिक्स पॉइंट थ्री जीरो तक नॉर्मल है, सेवन तक इसमें रिपोर्ट्स अलग-अलग मशीनों का अलग-अलग क्राइटेरिया होता है। इसमें सेवन तक इन्होंने दिखाया गुड कंट्रोल, सेवन पॉइंट वन से एट पॉइंट जीरो तक इन्होंने दिखाया फेयर कंट्रोल, और एट पॉइंट जीरो से अगर ऊपर आ रही है तो फिर एक्शन सजेशन, ठीक है, फिर वो एक्शन लेने की ज़रूरत आपको पड़ेगी। तो मेरी एकदम वन थर्टी आई है, तो ये तो मेरी H B A one C की रिपोर्ट हो गई थी, जिससे कि मैं काफ़ी सेटिस्फाई था। तीन महीने की ग्लूकोज मुझे पता लग गई थी। उसके बाद में मेरा फास्टिंग इंसुलिन की जो रिपोर्ट्स आई वो रिपोर्ट्स है ये। तो दोस्तों इसमें आप देख रहे हो मेरा फास्टिंग इंसुलिन जो सीरम आया है वो आया है नाइन पॉइंट जीरो सेवन।
अब आपको पता होगा फास्टिंग इंसुलिन जो नॉर्मल होता है वो दो से लेके इसमें जीरो पॉइंट सेवन जीरो से और ट्वेंटी फाइव, वैसे हम बोलते हैं कि दो से लेके पच्चीस तक। अगर आपका फास्टिंग इंसुलिन दो से पच्चीस के बीच में आता है, चाहे वो तीन हो, चार हो, बीस, बाईस या चौबीस या पच्चीस तक है, तो वो नॉर्मल है। मेरा आया है नाइन पॉइंट जीरो सेवन, ठीक है। लेकिन साथ में मैं ये भी बोलता हूं दोस्तों, अगर सात से ऊपर आ रहा है तो फिर आपको एक फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, उसके बाद आपको पता लगेगा कि आपका इंसुलिन रेजिस्टेंस है या नहीं। अगर दो से और सात के बीच में आ रहा है तो फिर फॉर्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है, फिर आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस नहीं है। क्योंकि मुझे डाउट था, मेरे रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते थे, खाना खाने के बाद की शुगर अच्छी आती थी और खाली पेट की भी ठीक आती थी, तो मुझे डाउट था कि मेरे को इंसुलिन रेजिस्टेंस हो सकता है, इसीलिए मैंने वो जांच करवाई थी। अब मेरा रिजल्ट्स आया है नाइन पॉइंट सेवन, क्योंकि सात से तो ज़्यादा है, इसलिए फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। और दोस्तों वो फॉर्मूला क्या था, अगर आपको ध्यान होगा, नहीं तो मैं फिर बता देता हूँ। फॉर्मूला था fasting blood sugar multiply by fasting insulin divide by four zero five. इसका रिजल्ट्स यदि एक से नीचे आता है तो आप नॉर्मल हैं, आपको कोई रेजिस्टेंस नहीं है। अगर एक से लेके ना और तीन के बीच आता है तो आपका जो इंसुलिन रेजिस्टेंस है वो नॉर्मल है, यानी हल्का आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस है। अगर इसका रिजल्ट्स तीन से ऊपर आता है तो फिर आपको मॉडरेट इंसुलिन रेजिस्टेंस है, यानी कि बहुत ज़्यादा इंसुलिन रेजिस्टेंस है। अब भाई मेरा आया है nine point zero seven insulin serum. अब हमें फास्टिंग ग्लूकोज की भी ज़रूरत पड़ेगी अगर हमको फॉर्मूला लगवाना है तो। तो मैंने मेरी फास्टिंग ग्लूकोज भी करवाई थी। अब फास्टिंग जो ग्लूकोज थी दोस्तों, ये मेरी थोड़ी सी ज़्यादा आई थी, ये आई थी one twenty nine point eight seven, जो कि आप यहाँ देख रहे हैं, क्योंकि वन वन जीरो तक होनी चाहिए, ये वन ट्वेंटी नाइन के आसपास है। तो मैंने आपको हर वीडियो में बताया कि फास्टिंग ना आपकी ज़्यादा आ सकती है। मेरी खाना खाने के बाद नॉर्मल आती है, लेकिन मेरी फास्टिंग कई बार ज़्यादा आ जाती है। उसके बहुत से रीजन्स है जो कि मैं हर वीडियो में आपको बताता हूँ। डिपेंड करता है आपने नींद ली नहीं ली, या आपकी बॉडी में कोई इन्फेक्शन है, या फिर आपने रात को डाइट क्या ली थी, कितने टाइम पहले ली थी। तो अब हमने फॉर्मूला लगा के ना और जब देखा कि इंसुलिन रेजिस्टेंस है कि नहीं, तो मेरा जो रिजल्ट्स आया वो ये था जो आप देख रहे हैं दोस्तों। यहाँ पर फॉर्मूला लगाने के बाद मेरा जो फास्टिंग इंसुलिन था वो नाइन पॉइंट जीरो सेवन था और जो फास्टिंग ग्लूकोज थी वो one twenty nine point eight seven थी। इनको गुना करके ना और जब भाग दिया चार सौ पाँच का, तो उसका रिजल्ट्स आया टू पॉइंट नाइन। ये देखिए टू पॉइंट नाइन, यानी कि एक से लेके ना और तीन के बीच में।
और मैंने आपको क्या बताया था, एक से नीचे आता है तो नॉर्मल, एक से लेके तीन तक आता है तो माइनर हल्का, और तीन से अगर ज़्यादा आता है तो मेजर। तो मेरा जो रिजल्ट्स है इंसुलिन रेजिस्टेंस का वो आया 2.9, यानी कि मुझे माइनर हल्का इंसुलिन रेजिस्टेंस है। चूंकि मैं हर वीडियो में बोलता हूं कि मुझे डाउट था, और अगर वो वीडियो लैब वाली आपने देखी है तो उसमें भी मैंने डॉक्टर से यही कहा था कि मेरे को इंसुलिन रेजिस्टेंस आ सकता है। तो दोस्तों 2.9 यानी कि बहुत हल्का माइनर इंसुलिन रेजिस्टेंस इन रिपोर्टों के अकॉर्डिंग निकल के आया है। जो मैंने एज्यूम किया था सेम वैसी की वैसी रिपोर्ट्स निकल के आई है। मुझे लग रहा था कि मुझे इंसुलिन रेजिस्टेंस माइनर तो आएगा, ठीक है, और वो माइनर आया, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं पहले ही हेल्थ कॉन्शियस हूँ, डाइट को लेके बहुत संभल संभल के चलता हूँ, और अब मैं थोड़ा महीना दो महीना तीन महीना और अपनी डाइट को लेके थोड़ा अच्छे से चलूँगा, तो ये रेजिस्टेंस भी ठीक हो जाएगा, तो इसमें ऐसा कुछ है नहीं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने अपनी रिपोर्टें रिवील की थी, आप भी रिपोर्ट ज़रूर करवाइए। अगर आपके आपका टारगेट सही आता है, आपका खाना खाने के बाद शुगर नॉर्मल आता है, या खान खाली पेट आपका शुगर बिल्कुल परफेक्ट आता है, और आपको लग रहा है कि आप यार बहुत कुछ खाते हैं, अनाप शनाप भी खा रहे हैं, आपकी एज भी ज़्यादा है, आप हाई कार्ब्स की चीज़ें भी खा रहे हैं, उसके बाद भी आपका रिजल्ट्स परफेक्ट आता है, तो फिर सोचने वाली बात है। तो फिर एक बार ज़रूर जाके ना अपना इंसुलिन रेजिस्टेंस की आप जांच ज़रूर करवाइए। उससे क्या दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता है। अगर आपको रेजिस्टेंस आता है, मॉडरेट आता है, तो आप सचेत हो जाओगे, शुगर आने से पहले, डायबिटीज़ का पेशेंट बनने से पहले ठीक हो जाओगे। और अगर आपका इंसुलिन रेजिस्टेंस नहीं आता है तो फिर आपके टेंशन ख़त्म, फिर आपका जो रिजल्ट्स रिजल्ट्स परफेक्ट आ रहा है वो परफेक्ट ही है। तो इसलिए आपको फास्टिंग इंसुलिन की जांच करवानी बहुत ज़रूरी है। डायबिटीज़ कंफर्म होती है H B A one C की रिपोर्ट से, और इन फ्यूचर आपको डायबिटीज़ होगी या नहीं ये कंफर्म होगी आपकी फास्टिंग इंसुलिन की जांच से। तो मैंने मेरी रिपोर्ट आपके सामने रिवील की। अब मैं दोस्तों बता देता हूं, अभी जो आप ये वीडियो देख रहे हैं ये आज, ठीक है, आज है शनिवार और आज ये सात बजे के टाइम में ये वीडियो डली है। आज रात को आठ बजे एक दूसरी वीडियो इसी चैनल पे डलेगी। और मैं बार-बार कहता हूं कि जिनको भी अपनी डायबिटीज़ को रिवर्स करना है या कंट्रोल करना है तो मैं एक सीरीज़ शुरू करूंगा, चाहे उसको कोचिंग बोल दो चाहे सीरीज़ बोल दो। तो आज जो रात को आठ बजे वीडियो डलेगी वो सिर्फ उन लोगों के लिए है जो सीरियस होके अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल करना चाहते हैं, मेडिसिन से छुटकारा पाना चाहते हैं और भविष्य में इसे रिवाइज करना चाहते हैं। तो अगर आप बिल्कुल सीरियस हैं, पॉजिटिव हैं और मेरे साथ मिलके ना और डायबिटीज़ को रिवर्स करना चाहते हैं तो आज रात को आठ बजे जो वीडियो आएगी उसको बिल्कुल ज़रूर देखिएगा, ध्यान से देखिएगा।
उस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या फॉलो करना है, क्या खाना खाना है। बाकी की जो टोटल जानकारी है वो आज रात को आठ बजे जो इसी चैनल पे दूसरी वीडियो आएगी उसमें दूंगा दोस्तों, वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को फॉलो ज़रूर कीजिएगा ताकि जितनी भी मैं हेल्थ से रिलेटेड वीडियोज़ बनाता हूँ उनका लिंक आप तक पहुँचे और वो वीडियो आप देख के ना लाभ उठा सके। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, बाय बाय।